आज मन की बात के माध्यम से मैं देश स्वाश्यों से तीन अनुरोध कर रहा हूँ मेरा पहला अनुरोध है जैसे देश स्वाश्यों ने सुच्छता को एक जनांदोलन का रूप दे दिया आईए वैसे ही जल सवरक्षन के लिए एक जनांदोलन की शुरुवात करें हम सब साथ मिलकर पानी की हरबून को बचाने का संकल्प करें और मेरा तो विश्वास है कि पानी परमेश्वर का दिया हुआ प्रसाद है पानी पारस का रूप है पहले कहते थे कि पारस के स्पर्ष से लोहा सोना बन जाता है मैं कहता हूँ पानी पारस है और पारस से पानी के स्पर से नव जीवन निर्मित हो जाता है। पानी की एक-एक मुन को बचाने के लिए एक जागरुकता भियान के सुरुवात करें। इसमें पानी से जुड़ी समस्याओं के बारे में बचाएं। साथ ही पानी बचाने के तरीकों का प्रचार प्रसार करें। मैं विशेश रुप से अलग-अलग छेत्र की हस्तियों से जल समरक्षन के लिए इनोवेटिव केंपेंज का नेतरुत करने का आगरह करता हूँ। में साथ जुटें। आप देखिए अपनी आँखों के सामने हम परिवर्तन देख पाएंगे। देश्वास्यों से मेरा दूसरा अनुरोध है। हमारे देश में पानी के सवरक्षन के लिए कई पारमपारिक तौर तरीके सद्यों से उप्योग में लाई जा रहे हैं। मैं आप सभी से जल सवरक्षन के उन पारमपारिक तरीकों को शैर करने का आगरह करता हूँ। आप मैंसे किसी को अगर पोर मंदर पुझ्य बापु के जन्मस्थान पर जाने का मोका मिला होगा, तो पुझ्य बापु के घर के पीछे ही एक दूसरा घर है, वहाँ पर 200 साल पुराना पानी का ठंका है, और आज भी उसे पानी है, और बरसाद के पानी को रोकने की विवस तो मैं हमेशा कहता था, कि जो भी किर्ती मंदिर जाएं, वो इस पानी के टंके को जुरूर देखे, ऐसे कई प्रकार के प्रोग हर जगा पे होंगे, आप सभी से मेरा तीसरा अनुरोध है, जल सवरक्षन की दिशा में, महत्वपुन योगदान देने वाले ब्यक्तियों का स्वहिम से भी समस्थाओं का और इस खेतर में काम करने वाले हर किसी का, उनकी जो जानकारी हो, उसे आप शेयर करें, ताकि एक बहुती समरुद्ध, पानी के लिए समर्पित, पानी के लिए सक्रिय, संगठनों का, व्यक्तियों का एक डेटाबेस बनाया जा सके, आईए, ह हम जल्द सवरक्षन से जुड़े, जादा से जादा तरीकों की एक सूची बिना कर, लोगों को जल्द सवरक्षन के लिए प्रेरीत करें, आप सभी हैश्टेग जनशक्ती, फार जलशक्ती, हैश्टेग का उप्योग करके, अपना कंटेंट शेयर कर सकते हैं,